Hello everyone and welcome back to my another video. So uh, first of all मैं ये बात करना चाहूँगी कि आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही एक्साइटेड किस्म का टॉपिक है। अच्छा, अभी बड़ा सा एक वर्ड मेंशन है headache. आजकल हमारे लिए सर दर्द इतनी बड़ी बीमारी बन गई है कि हम लोग जिससे बात करते हैं, गैदरिंग्स में जाते हैं, फैमिलीज़ में जाते हैं, फ्रेंड्स से मिलते हैं या हम किसी से भी मिलते हैं, बाहर हम जाते हैं, तो हर बंदा हमें ये कह रहा होता है कि जी यार सर दर्द है तो आज नहीं प्लान करना, कल प्लान कर लेंगे। या हमें ये सुनने को मिलता है यार आज हमारा मूड नहीं है, हमें सर दर्द है। तो क्यों है ये headache? अच्छा, सबसे पहले तो ये कि हम headache को एक्सप्लेन करने से पहले मैं आप लोग को ये बताना चाहूँगी कि हमारे पास headache होता क्यों है, यानी यानी इसका जो है बेसिकली हमारी यूथ का ये एक जेन्युइन इशू बन चुका है कि जी हमें सर दर्द है। अब हमें इस सर दर्द से कैसे इसको प्रिवेंट करना है, कैसे इसको रोकना है, वो हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं ये बताऊंगी कि इसको इतना ज़्यादा डिप्रेशन क्यों बना लिया। इंशाल्लाह इस पे भी हम एक सेशन रखेंगे कि हमारी यूथ को एंजाइटी क्यों होती है इतनी ज़्यादा। इवन इवन ऐसा है हमारे यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, कॉलेजेस में, इवन स्कूल के बच्चों को भी आजकल छोटे छोटे बच्चे हमें कह रहे होते हैं कि जी हमें headache है। तो headache के बारे में हम थोड़ा सा उसको एक्सप्लेन भी करेंगे, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोगों को ये कहना चाहूँगी कि ये जिस एंजाइटी को आप लोगों ने अपने सर पे सवार कर लिया ना, यानी आप लोग जब एक चीज़ को बार बार सोचते हो, आप एक चीज़ पे बार बार कांस्टेंट रहते हो, कंसिस्टेंट रहते हो, आप अपने सर पे आप हावी कर लेते हो, तो फिर आपको डिफरेंट किस्म के जो है one two three four five six seven eight up to so on varieties हैं हमारे पास। इंशाल्लाह मैं भी इस लेक्चर में डिस्कस भी करूंगी कि what are these types. तो मैं सबसे पहले ये मैं कोशिश करना चाहूँगी कि आप लोग अगर जिस चीज़ को अपने सर पे हावी करते हैं या जिस बात से आपको इंटरप्शन होती है या जो चीज़ आपको बहुत तंग कर रही होती है, तो उसको सोचना कम कर दें, ताकि आप लोगों को थोड़ा ये जो headache का इशू है ये थोड़ा रिजॉल्व हो जाए। क्योंकि फिर इस headache के अंदर हमारे पास एक माइग्रेन आ जाता है which is a very severe form. Even I am sometimes suffering from migraine, but I can recover this. और इंशाल्लाह मैं, because we are going to physiotherapist, तो हम लोग फिजियोथेरेपिस्ट बनने जा रहे हैं, तो इंशाल्लाह हम आपको एक ऐस, ऐसी कुछ एक्सरसाइजेस बताएंगे जिससे आप जो उनसे अपना माइग्रेन भी रिकवर कर सकते हैं। Now comes to the point कि अब ये मेरा बताने का मकसद क्या है इस वीडियो में, वो ये है कि सबसे पहले तो ये कि आप लोगों ने बोर बिल्कुल भी नहीं होना। अगर आप लोग बोर हो गए तो फिर आप लोगों को अपने सॉल्यूशंस का हल नहीं मिलेगा, इसलिए परेशान नहीं होना। विदाउट टाइम वेस्ट किए हम लोग चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। ठीक है जी, हमने अब headache की बात करनी है तो हम जाहिर है मैं आप लोगों को पहले ये बता दूं कि headache होता क्या है।
किस किस किस्म के हमारे पास headache हो सकते हैं, कितनी वेराइटीज़ हैं, इनके साइन सिम्टम्स क्या हैं कि आपको कैसा होगा तो आपको फील होगा कि जी you are suffering from headache. ठीक है जी, इसलिए पॉज का बटन नहीं दबाना आप लोगों ने, बस इसको कॉन्स्टेंटली देखते जाना है, तभी आप लोगों को आपके इश्यूज पता चलेंगे ना। ज़्यादा ये ऐसे सर पे हाथ रख के खड़ी बैठी हुई हैं, ठीक है जी, मीन्स के इनको बहुत ज़्यादा ये क्या हो रहा है, headache हो रहा है, यानी कि सर दर्द हो रहा है। अब हम आगे पढ़ते हैं कि अब headache होता क्या है। अब headache का बेसिकली मतलब क्या होता है, यानी हम लोग हर बंदे से सुनते हैं यार सर में दर्द है, बात ना करो, सर में दर्द है, ये ना कहो। तो इसका एग्जैक्टली मीनिंग क्या है, पेन इन द हेड, यानी कि आप लोगों के हेड रीजन में जो दर्द होता है ना, इसको हम कहते हैं headache. अब हमारे headache में हमारे पास कौन से किस्म का पेन होता है? ऐसा पेन रेफर करता है जो सरफेस ऑफ हेड पे, यानी ये जो आपकी, ये आपका हेड है ना, इसकी जो सरफेस है, ये इस आपकी सरफेस पे क्या फील होता है आपको, एक पेन की सेंसेशन फील होती है। हम कहते हैं उफ सर में दर्द हो रहा है। इस टाइप की जब आपको सेंसेशंस आए, विच मीन्स कि आपको क्या हो रहा है, पेन इन द हेड हो रहा है। नेक्स्ट अब हम चलते हैं इसके कॉजेस की तरफ। क्यों होता है headache, क्या वजह है इसकी, यानी कि हर बंदा क्यों परेशान है इस headache से? सबसे पहले है ना वो क्यों, क्योंकि हम लोग पूरी पूरी रात जागते हैं, ठीक है जी। हमारे पास लैक ऑफ स्लीप सबसे फर्स्ट टॉप जो इश्यू है हमारे पास वो है लैक ऑफ स्लीप। जब आप अपनी नींद कम कर देते हैं ना तो आपको headache का जो है सिवियर किस्म का इशू स्टार्ट हो जाता है। हमारे पास फटीग, फटीग विच मीन्स कि आपका मसल का पेन, यानी हमारे पास कैफीन विड्रॉल। अच्छा, कैफीन विड्रॉल जो उनसे हमारे पास जो कॉफ़ी होती है, कॉफ़ी में होती है हमारे पास कैफीन। इसके अलावा हमारे पास जो लिप्टन यानी कि टी जो होती है उसमें भी होती है कैफीन। विड्रॉल का मतलब है जब आप अपनी लाइफ से कैफीन को कम कर देते हैं ना, यानी हम कहते हैं यार हमने कॉफ़ी पीनी कम कर दी है, ठीक है, आप इसका एक्सेस यूज़ मत लें, लेकिन आप लोग इसका एक्सेस यूज़ मत लें, लेकिन एटलीस्ट इतना लें कि आप लोगों की ये बॉडी की जितनी नीड है वो पूरा पूरी कर सके। यानी कि आप लोग इसके अलावा मतलब कि कैफीन को टोटली विड्रॉ मत करें, क्योंकि हमारे पास कुछ ऐसे यूनिवर्सिटीज़ में हम लोग अगर सर्वे वगैरह भी करते हैं तो हमें पता चलता है कि ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने लाइफ टाइम के लिए टी या कॉफ़ी का यूज़ नहीं किया हुआ। हमारे पास नेक्स्ट चीज़ है the common is food and drinks, जिस तरह चॉकलेट्स हो गई, ऐसे फूड जिसमें मोनोसोडियम ग्लूटामेट है ये, और या फिर ऐसे जिसमें अल्कोहल, यानी ऐसे अल्कोहलिक पेशेंट्स हो गए, या फिर ऐसे जो लोग चॉकलेट्स को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। अगर आप किसी स्मोक पर्सन के सराउंडिंग में बहुत ज़्यादा रहते हैं, या आप लोगों की गैदरिंग जैसे स्पेशली बॉयज़ के लिए, मेल के लिए कि जो स्मोक पर्सन के अराउंड रहते हैं, और फिर वो जी हमारे मर्द हजरात बाहर से होकर आते हैं और घर आके कहते हैं जी हमें तो सर में दर्द हो रहा है, वो यही कुछ वजूहात होती हैं, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनको हम लाइफ में कंसीडर नहीं कर रहे होते, मगर वही हमारी वजूहात बन जाती हैं।
चलिए जी नेक्स्ट है हमारे पास कुछ लोगों को स्मेल का इशू होता है फ्रेगनेंस का इशू होता है ओडोर इशू और ये सब इश्यूज होते हैं। फिर bright light very major issue इसका इंशाल्लाह माइग्रेन में भी डिस्कस करेंगे कि ब्राइट लाइट ब्राइट लाइट भी बहुत ज़्यादा इशू करती है कि जब आप बहुत तेज़ रोशनी में जाते हो तो वो लाइट जब आपके आइज़ के ऊपर पड़ती है तो आइज़ के जो मसल्स हैं वो क्या हो जाते हैं कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं। बस चीज़ है एवोकेडोज बनाना चॉकलेट पीस ये सारी वो चीज़ें हैं जिनका आप एक्सेस यूज़ करते हो तो आपको क्या होता है headache कॉज होता है। फिर हमारे पास एस्ट्रोजन लेवल हमारे पास फीमेल्स में बहुत से टाइप के हार्मोन्स होते हैं बट स्पेसिफिकली इन्होंने यहाँ पे एक हार्मोन मेंशन किया हुआ है एस्ट्रोजन। वैसे तो हमारे पास प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन बहुत से हार्मोन्स हैं, लेकिन यहाँ इन्होंने एस्ट्रोजन को इसलिए जिक्र किया है क्योंकि हमारे पास मेंस्ट्रुअल साइकिल में इस हार्मोन का बहुत ज़्यादा यूजेज है। फिर उन्होंने कहा है कि जो एस्ट्रोजन का लेवल है वो वुमेंस में फिर चेंज हो जाता है because of headache. फिर हमारे पास है मेनोपॉजल सिस्टम, यानी कि जब आपका मेनोपॉज आ जाता है, यानी आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल का जो बैलेंस है वो जब डिस्टर्ब हो जाता है, उससे भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा सर दर्द होता है। फिर है हमारे पास सेसेशन ऑफ कैफीन, वही से कि आप अगर कैफीन को विड्रॉल कर लेते हो, यानी कि आप कैफीन की अमाउंट अपनी लाइफ में थोड़ा सा कम कर देते हो, उससे भी। इसके अलावा मेडिकेशंस बहुत ज़्यादा लेने से भी आप लोगों को headache हो जाता है। इसके अलावा कुछ पेन रिलीविंग मेडिकेशंस होती हैं जिसमें आइबुप्रोफेन और एसिटामिनोफेन, यानी कि ये वो मेडिसिन हैं जिनसे आपका कॉज ऑफ headache होता है, यानी जो लोग इन मेडिसिन की इंटेक कर रहे हैं वो लोग इससे जो है, मैं पहले ही आगाह कर दूं आप लोगों को इस बात से, नो हाउ होनी चाहिए आप लोगों को। अगर ये आप मेडिसिन ले रहे हैं, मैं इन मेडिसिन को गलत नहीं कह रही, I am repeating again, these medicine are not defected, I am just saying कि अगर आप लोग ये मेडिसिन ले रहे हैं तो आप लोग इनका एक्सेस यूज़ मत करें, एक लिमिटेड यूज़ करें। और फिर हमारे पास कुछ फूड एडिटिव्स हैं जिसमें मोनोसोडियम ग्लूटामेट और नाइट्रेट्स वगैरह, इनका हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं पेन। अब ये तो हमने कह दिया कि जी हमें सर दर्द है, इन इन वजूहात की वजह से सर में दर्द है। अब हमें कैसे कैसे पता चलता जाता है कि जी अब हमें सर में दर्द हो रहा है या कहाँ कहाँ दर्द हो रहा है। सबसे पहले आपको फील होता है पेन चेस्ट में आपकी, यहाँ जिसको हम चाहिए है a pain in the head with the pain being above the eyes, यानी अब जब आपको headache, ये headache के टाइप्स हैं, यानी किस किस किस्म में आपको फील हो सकता है कि जी I am suffering from headache. अब क्या होता है कि हमारे पास पेन कहाँ फील होता है, ये आईज जो है ना आपकी, इनके अबव आपको बहुत सिवियर किस्म का जो है क्या होता है, पेन फील होता है। नेक्स्ट है हमारे पास बिहाइंड द हेड, यानी कि ये जो होती है ना आपकी बोन, ये होती है occipital in the back of upper neck, ये लाइक दिस, ठीक है, दिस one is clear picture for you guys. तो ये हमारे पास क्या होता है, पेन होता है इन द नेक रीजन। ये हमारे पास थर्ड टाइप है। अगर आपको ये ऐसे सिम्टम फील होते हैं मीन्स के you are suffering from headache. Next है, अब ये देख रहे हैं आप लोग ये किस तरीके से इनको ज़रा ज़्यादा शोर भी फील हो रहा है तो इनको क्या हो रहा है, पेन फील हो रहा है। इसके अलावा अब हमारे पास हैं कुछ what causes headaches on the job. Smell and odour, बहुत ज़्यादा जो लोग तेज़ परफ्यूम यूज़ करते हैं या फ्रेगनेंस लगाते हैं उनकी वजह से भी हमें headache हो जाता है। कंप्यूटर स्क्रीनिंग पे वर्क बहुत ज़्यादा करने से हमें headache होता है। इसके अलावा फ्लोरेसेंट लाइटनिंग होती है, जो बल्ब के अंदर जो लाइट होती है ना इसको फ्लोरेसेंट लाइटनिंग कहते हैं। इससे होता है stress and anxiety the major issue. इंशाल्लाह हम स्ट्रेस और एंजाइटी पे बहुत ज़्यादा बातें करेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि स्ट्रेस और एंजाइटी होती क्या है, हमारे स्टूडेंट्स क्यों इस एंजाइटी से सफ़र कर रहे हैं, क्यों बेचारे परेशान हो गए हैं और अपनी हालतें बिगाड़ के बैठ गए हैं। लेकिन आप लोगों ने परेशान नहीं होना, ठीक है जी। हम स्ट्रेस और एंजाइटी पे ज़रूर बात करेंगे और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की वीडियो लेकर आएंगे। अच्छा, पानी की कमी, लैक ऑफ वाटर बहुत ज़्यादा इशू है। कोशिश करें, स्पेशली ये मैसेज मेरा उन लोगों के लिए है जो ऑफिसेज में जा रहे हैं या जो लोग कॉलेजेस में के लिए स्टूडेंट्स हैं या जो लोग यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स हैं, या डिहाइड्रेट मत करें, हाइड्रेट करें, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। और यकीन मानिए कि ये प्रोसीजर मैंने खुद भी अप्लाई किया हुआ है कि जब मैं ज़्यादा वाटर इंटेक करती हूँ तो मेरे जो स्ट्रेस है, जो मेरी एंजाइटी है, वो ऑलमोस्ट जो है ना डिक्लाइन हो जाती है। नेक्स्ट है हमारे पास poor sleep. As I already discuss you guys के जब आप लोग अपने सोना कम कर देते हो ना तो उससे भी आपको बहुत ज़्यादा headache होता है। फिर कैफीन है और कुछ सर्टेन फूड्स हैं जिनका मैंने प्रीवियसली जिक्र किया था कि फूड्स के इंटेक से। नेक्स्ट चलते हैं हम। फिर है हमारे पास headache के टाइप्स हैं, कौन कौन सी टाइप्स के जो से हमारे पास हेडेक्स आते हैं। एक होता है हमारे पास साइनस headache, फिर है हमारे पास क्लस्टर headache, फिर है हमारे पास टेंशन headache और फिर हमारे पास माइग्रेन। माइग्रेन तो आप लोग।